Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज है ब्रेकफास्ट में है दाल। दो दाल मिला के मैंने ये दाल बनाया और इसमें मैंने लौकी छोड़ दिया छोटे छोटे पीसेस करके और फिर मैंने दो पराठा और एक एग ऑमलेट और छोटा सा एक गुड़ का टुकड़ा। हस्बैंड को एवरीडे मॉर्निंग में गुड़ खाना पसंद है तो कभी कभार मैं उनको दे देती हूँ। और ये है मेरा ब्रेकफास्ट। ये मैंने कॉर्न के साथ एग ऑमलेट बनाया, दो पराठा और थोड़ा सा टमाटो केचप। मुझे बहुत ही पसंद है टमाटो केचप के साथ। तीखा मीठा दोनों बहुत ही पसंद है, इसलिए मैं ब्रेकफास्ट में थोड़ा बहुत खा लेती हूँ। मैंने कोई लंच बॉक्स नहीं पैक किया क्योंकि हस्बैंड का ऑफिस नहीं था और मैं क्लीन कर चुकी हूँ पूरा बर्तन, सुबह का बर्तन ऑलरेडी क्लीन हो चुका है। फिर कुछ देर से मेरी बेटी उठी, बेटी का भी अभी स्कूल बंद रहता है, छुट्टी चल रहा है नवरात्रि का, तो उसको अभी कुछ खाना है तो वो स्क्वीड खाना चाहती है, तो इसके लिए मैं स्क्वीड बना रही हूँ। छोटे छोटे राउंड राउंड पीसेस मैंने कर लिया इसको और फिर फिर मैंने बटर मिल्क में इसमें थर्टी मिनट्स के लिए भिगो के रखा है, थोड़ा सा ब्लैक पेपर सॉल्ट डाल के। इस साइड में एक बाउल ले लूँगी और यहाँ पे थोड़ा सा मैदा ले लूँगी और सेम क्वांटिटी में कॉर्नफ्लावर ले लूँगी। फिर थोड़ा सा ब्लैक पेपर ऐड करूँगी, थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करूँगी, थोड़ा सा हल्दी इसमें ऐड करेंगे, अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और साइड में इसको रख देंगे। इसमें कोई पानी वानी कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। अभी हम लोग क्या करेंगे, एक एक स्क्वीड को बटर मिल्क से निकाल के ये जो हम लोग ने बना के रखा है मैदा और कॉर्नफ्लावर सेम क्वांटिटी में, इसको अच्छे तरीके से हम लोग कोट कर लेंगे। आप हाथ से भी कर सकते हैं या आप चम्मच से भी मिक्स कर सकते हैं। एक एक सिंगल पीस को अच्छे तरीके से आपको कोट करना है। जैसे अच्छे तरीके से कोट हो जाए, आप एक आटा चालनी ले लीजिए। आटा चालनी में या पूरा डाल दीजिए और अच्छे से इसको चाल लीजिए। चालनी करने से जितना भी एक्स्ट्रा मैदा और कॉर्नफ्लावर है वो नीचे से आ जाएगा और जो भी कालामरी है ऊपर आराम से रह जाएगा। जितना भी कोट होना था वो कोट हो चुका है। आप देख सकते हैं मैं अभी कर चुकी हूँ और ये जो आप बैटर रख सकते हैं और फिर इसमें आप कुछ पकौड़ा ऑनियन का बना के आप खा सकते हैं इसमें। अभी आप देख सकते हैं सिंगल सिंगल पीस अच्छे तरीके से कोट हो चुका है। अगर आप पूरा आप एक साथ आप ऑयल में डाल देंगे, ऑयल पूरा ख़राब हो जाता है और फिर वो अच्छा नहीं बनता। तो मैं अभी रिफाइंड ऑयल ऐड कर रही हूँ, आप सिंगल सिंगल पीस ऐड करके फ्राई कर सकते हैं। तो मैं बहुत जल्दी में हूँ, टाइम नहीं है मेरे पास, इसलिए मैं एक साथ ज़्यादातर मैं ऐड ऑन कर रही हूँ। आप कढ़ाई में सब काला मिर्च डाल चुके हैं तो आप इसका फ्लेम मीडियम टू हाई कर दीजिए, अच्छी तरीके से इसको भून लीजिए जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। अब ये ब्राउन होके रेडी हो चुका है, मैं अभी इसको निकाल लूँगी।
ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी है। आप दूसरे तरीके से भी बना के खा सकते हैं, मगर हम लोगों को पकौड़ा बहुत ही पसंद है, इसलिए मैं इसका पकौड़ा बना रही हूँ। अभी मैं ड्राई लीव्स डाल रही हूँ, धनिया लीव्स। ये ड्राई है मेरे पास, इसलिए मैं ड्राई लीव्स ऐड कर रही हूँ गर्म ऑयल में। तो गर्म ऑयल में ड्राई लीव्स ऐड करने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। फिर हम लोग इसमें मिक्स कर देंगे। इसमें अभी थोड़ा सा ब्लैक पेपर, थोड़ा सा चिल्ली पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला ऊपर से डाल देंगे। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी है। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ फॉलो, सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना। वीडियो देखने के लिए दिल से थैंक यू.